ऋचा जी, जो ज्वेलरी की कीमतों में कमी आई है एक बड़ा फैक्टर वो, और ख़ास करके जो रूरल महिलाएं हैं उनको ट्रेन करने की भी कोशिश की गई है। इसके पहले भी अंतरिम बजट में भी हमने देखा था कि लखपति दीदी पर सरकार का एक खास फोकस था, ड्रोन दीदी पर सरकार का फोकस है, यानी कि जो ग्रामीण आबादी है उसमें महिलाओं की हिस्सेदारी एक रोजगार के तौर पर भी बढ़े। अगर रोजगार नहीं भी है तो कम से कम आत्मनिर्भरता का पहलू वहां पर दिखे। ये कितना बड़ा फैक्टर है और सामाजिक तौर पर भी इससे बदलाव आने की कोई उम्मीद है?
देखिए, सब सबसे पहले आपने पूछा कि आ, सोने की कीमतें जो कम हुई हैं, सोने की कीमतें कम हुई हैं, खुशी की बात है, लेकिन हम कितने परसेंट महिलाएं सोना खरीदती हैं।
ज्वेलरी, हम्म, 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 हम्म,
खरीदती हैं, यस।
सोने की जगह अगर हमारी गैस की कीमतों में कमी आ
यस।
हम्म, हम्म,
जाती तो हम शायद ज़्यादा खुश होते, थोड़ी डीजल में कमी आ जाती तो हमारी रसोई का भार थोड़ा कम हो जाता, फल सब्जियों की जो कीमतें हैं वो थोड़ा सा
हम्म। अच्छा, ए-, ए-, एक नज़रिया भी है कि ये चीज़ें अगर कम हो रही तो महिलाओं से जुड़ा हुआ सवाल पूछ रहे हैं।
जी।
ये एक अलग पहलू भी आपने बताया कि अगर महिलाएं भी सोच रही हैं कि गैस की कीमतें या पेट्रोल की कीमतें कम होंगी तो हमारा फायदा उसमें भी है।
जी। जी, एग्जैक्टली, यस, उसमें ज़्यादा फ़ायदा होता है।
एक बार अच्छा समझ गया, हाँ।
देखिए, जैसा अभी पहले डिस्कशन में स्वाति जी ने कहा कि हम धुरी हैं, हम घर की धुरी नहीं है, हम इकोनॉमी की भी धुरी हैं।
हम्म, हम्म, बेशक।
हमारे फैशन से, हमारे ज्वेलरी से, हमारे घर के इंटीरियर से, हमारी किचन से सारी इकोनॉमी डेवलप होती है।
और, और इसमें एक चीज़ जोड़ दूं, जब इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक सर्वे जब पेश किया गया उसमें भी इस बात पर फोकस किया गया है कि दो सौ रुपए की जो सब्सिडी हमने दी थी उस वजह से पिछले साल इन्फ्लेशन कम रहा है।
जी। जी। हम्म।
तो यानी कि ये भी समझा जा सकता है कि महिलाओं को अगर कोई रियायत दी जा रही है तो उसका सीधा रिफ्लेक्शन हमारी इकोनॉमी पर भी पड़ रहा है।
इकोनॉमी, महिलाएं इकोनॉमी की धुरी हैं।
हम्म,
आ, हर चीज़ महिलाओं के इर्द गिर्द ही है, देखा जाए तो घर नहीं, पूरी इकोनॉमी भी महिलाओं के इर्द गिर्द ही घूमती है।
हम्म, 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 हम्म,
तो अगर देखिए हमारा जो इस बार जो बजट है वो चार चीज़ों को फोकस करके लिया गया, गरीब, महिला, युवा और किसान।
हम्म, हम्म, ज्ञान।
आ, उसके साथ आप देखिए अगर हम गरीबों की बात करते हैं तो गरीबों के लिए घरों का प्रावधान इसमें दिया गया है, लेकिन महंगाई का प्रावधान नहीं डिस्कस हुआ।
हम्म, हम्म,
उसके साथ अगर हम महिला की बात करते हैं तो कुछ इस तरह की स्कीम लाई गई कि हाँ महिलाओं का विकास होगा, लेकिन महिलाओं की रसोई का ध्यान अभी शायद आने वाले बजट में आ जाए।
हम्म,
और अगर हम युवा की बात करते हैं तो युवा के लिए आपने इंटर्नशिप की बात कर ली, इंटर्नशिप दी जाएगी 1 करोड़ युवाओं को, सीएसआर से उनका भरण पोषण होगा इन चीज़ों का।
हम्म, हम्म।
आ, लेकिन युवा के लिए खेल के विकास की बात नहीं करी, उनके स्वास्थ्य के विकास की बात नहीं करी। और उसके बाद किसान की अगर हम बात करें तो किसान के लिए सम्मान निधि तो बढ़ा दी जाएगी, लेकिन किसान की एमएसपी सपोर्ट की बात अभी इस बजट में मुझे मिसिंग लगी।
अभी भी यस।
नहीं, ये ब-, बड़ा फैक्टर था जिसका जिक्र विपक्षी दल भी कर रहे हैं कि किसानों के लिए एमएसपी की
जी, एमएसपी देखिए
यस।
गारंटी कम से कम।
अभी हम पीछे जो बात, पीछे अभी जब टमाटर 120 रुपए किलो हो गया था तो उसमें एक मैं जगह पढ़ रही थी और एक टीवी चैनल पे भी डिस्कशन में मैं देख रही थी कि किसान को एक रुपये तीस पैसे या एक रुपये पचास पैसे पर किलो आ, मिल रहा है एक किलो के टमाटर का, लेकिन बिक रहा है 120 रुपए किलो।
हाँ। हम्म, हम्म।
तो बीच का जो 119 रुपया है, 118 रुपये 80 पैसे हैं, वो कहाँ जा रहे हैं?
लेकिन इसी का एक, एक, एक पहलू ये भी है ऋचा जी कि जब सरकार ये कोशिश कर रही थी कन्विंस नहीं कर पाई सरकार की ये गलती रही कि सरकार किसानों को कन्विंस नहीं कर पाई कि अगर किसान डायरेक्ट जाकर बेचना चाह रहा है तो वो भी ऑप्शन उसके पास हो।
जी। जी जी नहीं कर पाए। जी।
सरकार ने नीति भी बनाई, लेकिन उसको लेकर सरकार को अपने कदम वापस लेने पड़े क्योंकि सरकार शायद समझा नहीं पाई या उसमें कुछ फ्लॉज थे जिसको लेकर डिस्कस नहीं किया गया।
तो बिल्कुल। जी। जी।
तो ऐसे पहलू भी थे और यकीनन जो किसानी वाला मुद्दा है वो बड़ा इशू है जिसको लेकर देखा जा रहा है।
तो ये जो चार हमारे पहलू लिए गए हैं, चारों पहलुओं को छुआ तो गया है, लेकिन चारों पहलुओं की जो प्राथमिकताएं हैं उनको अभी मैं मिसिंग पाऊंगी इस मेजर फैक्टर्स हैं।
हम्म। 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 जो मेजर फैक्टर जहां पर आपको लगता है कि काम होना चाहिए था, आपकी राय इस पर स्वाति जी।
यस यस जो ज़मीनी तौर पे काम होना चाहिए था वो अभी सुपरफिशियली जो है उसे टच
हम्म। हम्म।
मैं
हम्म, स्वाति जी।
किया गया है।
बिल्कुल मैं सहमत करती हूँ जो भी दोनों मेरे सहभागी लोगों ने बोला है, क्योंकि धरातल पर चीज़ें होते हुए कम नज़र आती हैं।
हम्म। ऋचा जी, हाँ हाँ, माया जी। हम्म हम्म हम्म
ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो भी परियोजनाएं आई हैं, योजना आई हैं, जो स्कीम्स आई हैं, वो सिर्फ कागज़ में ही समेट कर रह जाए। वो इफ़ेक्टिव रूप से हमें ऑन फ्लोर नज़र आनी चाहिए, एंड यूज़र तक, लास्ट अफेक्टेड आदमी तक, भारत के हर नागरिक तक
एग्जैक्टली, अंत्योदय जो
हम्म
उसका हमें लाभ होता हुआ नज़र आता है। वो हमें थोड़ा मिसिंग नज़र आता है कि वो नहीं, समय समय पर वो नहीं हो पा रहा है।
मिसिंग है।
हम्म।
मुझे लगता है इसके लिए एक सरकार के अंदर एक आत्मविश्वास दोबारा से उनको जगाना चाहिए। उनका जो वोट बैंक इस समय जो रहा है, महिला एक काफ़ी अच्छा वोट बैंक होती है किसी भी सरकार को पावर में लाने के लिए, तो वो ठीक है, वो उसको मद्देनज़र रखते हुए महिलाओं को लुभावना वो देने के लिए वो उन्होंने अच्छा प्रयास किया है।
हम्म। हम्म।
पर मुझे लगता है कि धरातल पर चीज़ों को एक रूप मिले, उसके लिए एक सर्वेलेंस कमेटी का भी गठन होना बहुत ज़रूरी है। एक मॉनिटरिंग कमेटी का भी, सुपरविजन अथॉरिटी भी कोई होनी चाहिए जो रेगुलर चेकअप्स करते रहे। क्या वो बेनिफिट्स वो जा रहे हैं हमारे एंड यूज़र तक, क्या वो बच्चियों को, वो माताओं को
लेकिन ये ये जो सरकार का दावा वो उसका जिक्र हम करते हैं। सरकार की तरफ से कहा गया कि जो भी बेनिफिशरीज हैं उनको हम डायरेक्ट बेनिफिट दे रहे हैं डीबीटी के तहत, चाहे वो राशि है या मकान का फायदा है, शौचालय का है। अब उसमें कोई मीडिएटर नहीं है, सीधे सरकार की योजना होगी और सीधे लाभार्थी होंगे, बीच में सिर्फ अधिकारियों का रोल होगा। तो क्या आपको लगता है कि उस नीति से, उस, उस फैसले से बदलाव आया है?
फर्क आया है,
इस पर हम चर्चा, इस
डेफिनेटली।
फर्क आया है।
पर हम।